तलाश जारी है पहाड़ों पर एक अदद आसियाने की। ऐसी जगहों की मैं खोजबीन कर रहा हूँ जहाँ मेरे दोस्त, मेरे जानने वाले, मेरे अजीज़ अपना घर बनाकर रह सकें और उनकी जितनी भी इच्छाएँ होती हैं कि Greenery हो, खूब सारी हरियाली हो, शोर शराबा ना हो, अच्छे व्यूज़ हों, बढ़िया बढ़िया सब कुछ वातावरण दिखाई दे रहा हो, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए लगातार लगातार मेरी खोजबीन चल रही है कि ऐसी जगहों को ढूंढा जाए जहाँ पर हम सभी लोग, हमारे जानने वाले अपना जीवन बिता सकें। रिटायरमेंट की लाइफ जीना चाहता है कोई तो किसी की इच्छा है कि हम वहाँ पर अपनी Cottage बनाएं। अब जहाँ कहीं नदी हो, पानी हो, पहाड़ हो, बर्फ़ हो, सभी लोगों की बहुत सारी फरमाइशें चल रही हैं। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने तलाश शुरू की Ramgarh में। Talla Ramgarh एक ऐसी जगह है जो अच्छी पॉपुलेशन है, ब्लॉक हेडक्वार्टर है, बहुत से सरकारी ऑफिसेज हैं और इंटर कॉलेज है, लगभग सौ दुकानें हैं और वो ऐसी जगह है जहां बहुत भीड़ भड़ाका भी नहीं है और पूरी Greenery है, पूरी फलों की मंडी है। तो ऐसी ही जगह पर हम पहुंच गए हैं। ये Talla Ramgarh से लगभग एक सवा किलोमीटर है। आप देख सकते हैं ये ग्रीन बुलेवर्ड और यहाँ से जब हम नीचे देखते हैं तो ये घाटी दिखाई दे रही है Talla Ramgarh. ये एक फैक्ट्री थी जो फ्रोजन मटर के लिए थी, फिलहाल बंद है। नीचे एक नदी बह रही है जो पूरे Talla Ramgarh से गुजरती है। Talla Ramgarh में लगभग हंड्रेड शॉप्स हैं और वहाँ से हम लगभग अब डेढ़ किलोमीटर दूर हैं। ये रास्ता ऐसा है जो थोड़ा सा पथरीला है, इसकी दूरी है लगभग आधा किलोमीटर। बाकी रास्ता सीसी रोड है जहाँ तक हम कार से आए और ये आधा किलोमीटर का रास्ता हमने पैदल तय किया। हालांकि यहाँ बड़ी गाड़ियाँ आ जाती हैं, लेकिन छोटी गाड़ी में डर रहता है कि कभी उसका चैम्बर वगैरह ना फट जाए। लेकिन अगर गाड़ी ऊंची है तो वो भी आ जाएगी, क्योंकि ये सरकारी रोड है जिस पर पत्थर पड़ चुका है और थोड़ी बहुत मरम्मत हो चुकी है। सिर्फ आ, काली रोड बननी बाकी है या सीसी रोड बननी बाकी है। प्राइमरी वर्क इस रोड पर हो चुका है और लगातार एक ग्रीन बुलेवर्ड को पार करते हुए हम बढ़े तो ये रोड अब यहाँ से बाईं तरफ ऊपर को चली जाती है और दाहिनी साइड घना जंगल है और बीच में ये कुछ मेरे साथ के लोग भी आ रहे हैं। ये रोड ऐसे ऊपर को जाती है।
और ये सामने एक प्लेन हिस्सा नज़र आ रहा है और यहाँ पे भी गाड़ियों के निशान दिख रहे हैं। इसका मतलब यहाँ कार या बड़ी गाड़ियाँ जो जिनका ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा है वो यहाँ तक पहुँच रही हैं। अब इसमें नीचे देखते हैं तो बढ़िया घाटी है, बहुत सारी हरियाली और बागान निचले हिस्से में, सामने पहाड़ और बहुत दूर ये Talla Ramgarh की घाटी जो लगभग यहाँ से डेढ़ किलोमीटर है, हम छोड़ के आए हैं नीचे। बुरांस का जंगल है, बुरांस के पेड़ यहाँ बहुत हैं और बांज के पेड़ बहुत हैं। ये धीरे धीरे स्टेप्स में उठती हुई ज़मीन। सच पूछें तो ये जगह मुझे बहुत पसंद आई घर बनाने के लिए, क्योंकि ये शहर में भी है और शहर से बाहर भी है। यहाँ से शहर हमारा डेढ़ किलोमीटर है और ये स्टेप्स में जगह देखने को मिली। ये इसी जगह के ऊपर वाले हिस्से की रोड है और ये स्टेप्स और उसके नीचे वो मैदान जहाँ पे हमने शुरू शुरू में एंट्री ली थी। ये घूमते हुए रोड इसी लैंड के साथ साथ ऊपर को जा रही है। काफ़ी चौड़ी रोड है, व्हीकुलर मूवमेंट बड़ी अच्छी तरह से हो सकता है। पत्थर पड़ा हुआ है, प्राइमरी वर्क हो चुका है, केवल सीसी या तारकोल पड़ना बाकी है। यहाँ की हाइट है 5300 फीट। ये हाइट ओकेजनल स्नोफॉल के लिए उपयुक्त होती है। ऐसी जगहों पर कभी-कभी स्नोफॉल भी होता रहता है। 5300 फीट एक अच्छी हाइट है रहने के लिए और बहुत से लोगों का मानना है कि ये एक सबसे अच्छी हाइट है कि यहाँ गलन भी नहीं होती है और ठंडा भी रहता है, क्योंकि जैसे ही हम 6000 फीट पे जाते हैं ठंडक बहुत बढ़ जाती है। ये देखिए यहाँ से सीसी रोड फिर से बनी हुई है, जो रफ रोड थी आगे फिर अच्छी हो गई है कुछ दूर तक। और ये रास्ता अगर हम ऊपर जाते हैं, जो सीसी रोड दिख रही थी, तो पैदल चलते हुए हम एक सेक्लूड रेस्टोरेंट है, होटल है, बहुत ही फेमस है। अगर आप सेक्लूड Ramgarh सर्च करेंगे तो मिलेगा, वहाँ पहुँच जाते हैं। वो लगभग यहाँ से एक किलोमीटर है।
और इसके साथ ही फिर वही जो मेरी अपील हमेशा रहती है कि पहाड़ को सुंदर बनाए रखने में सहयोग करें। रैपर, बॉक्स, पैकेट, बोतल, छिलके आदि एक थैले में अपने साथ रखें और जहाँ रुके हो वहीं डस्टबिन में डालें। आपको हमारा चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। ऐसी ही लोकेशन हम आपको आगे भी दिखाते रहेंगे। Thank you.